हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा मार्जिनोसेफालिया किंगडम। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, और मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए। तो जैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि हमारा आज का टॉपिक है मार्जिनोसेफालियन। मार्जिनोसेफालियंस ये ऑर्निथिशियन ग्रुप से है, ये शाकाहारी होते हैं। इनकी दो क्लेड्स होती है जो है पैचिसेफालोसोरिया और सेराटोप्सिया। सेराटोप्सिया में तो आज कल ज़्यादा लोग जानते होंगे, तो पैचिसेफालोसोरिया से शुरू करते हैं। पैचिसेफालोसोरियन डायनासोर्स की खोपड़ी बहुत ही मजबूत होती है, जिससे ये लोहे जितनी मजबूत चीज़ को तोड़ सकते हैं। ये क्रेटेशियस पीरियड में बहुत कॉमन थे और इनके कुछ एग्जाम्पल देता हूँ मैं अभी पैचिसेफालोसोरियन डायनासोर्स के। यह पैचिसेफालोसोरस, यह dracorex और यह stegoceras. और पैचिसेफालोसोरियन डायनासोर्स ग्रुप में रहते थे या हट भी बोल सकते हैं आप उसको। तो अपना अगला सब टॉपिक लेते हैं सेराटोप्सिया। सेराटोप्सियन डायनासोर्स के हॉर्न्स बहुत लंबे होते थे, जिससे वो किसी भी डायनासोर्स की बॉडी को और उसकी स्किन को फाड़ सकते थे। और अगर किसी डायनासोर की बॉडी में वो घुस गए तो शायद उस पार्ट को परमानेंट डैमेज हो सकता है। और एक क्रेटेशियस पीरियड में बहुत कॉमन और पॉपुलर थे। तो और इनकी एक छोटी चोंच भी रहती थी। तो इनके भी एग्जाम्पल्स देता हूँ। यह triceratops जो बहुत कॉमन है, इनमें आपने अलग अलग डायनासोर्स की मूवीज़ में इसको देखा होगा। यह है pachyrhinosaurus और यह है sinoceratops. मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मार्जिनोसेफालियंस के नाम लिखे हैं, तो ठीक है, चलते हैं, बाय।